Hello friends, RP Gyan study में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज का क्लास बहुत ही इम्पोर्टेंट वाला होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, सिक्स मंथ का करंट अफेयर्स इस क्लास में आपको मिलने वाला है। तो दोस्तों आप लोग इस क्लास को पूरा देखिएगा, क्योंकि आगे आने वाले परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इम्पोर्टेंट क्लास होने वाला है। ना संघर्ष ना तकलीफ तो खाक मज़ा है जीने में, बड़े बड़े तूफान थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में। आइए दोस्तों हम लोग देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या है दोस्तों? पहला क्वेश्चन है, हाल ही में आईएमएफ के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तत्परता सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है? दोस्तों आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के द्वारा अभी हाल ही में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तत्परता सूचकांक जारी किया गया है। दोस्तों इसमें भारत को जो स्थान मिला है बहत्तरवां स्थान मिला है। भारत किस नंबर पर है? बहत्तरवें स्थान पर है। अगर दोस्तों पूछ दे आपसे फर्स्ट स्थान किसका है, तो फर्स्ट स्थान किसका है? सिंगापुर का। सिंगापुर का फर्स्ट स्थान है। हाल ही में किस देश में आयोजित रिम पैक अभ्यास, कौन सा अभ्यास है? रिम पैक अभ्यास। दोस्तों रिम पैक अभ्यास जो एक नौसेना का अभ्यास है, रिम पैक अभ्यास जो विश्व का सबसे बड़ा नौसैनिक अभ्यास है। भारत अभी हाल ही में इसमें क्या लिया है? भाग लिया है। दोस्तों यह इसका आयोजन पूछ रहा है कहाँ पर हुआ था, तो हवाई द्वीप अमेरिका। कहाँ पर? अमेरिका यूएसए में इसका आयोजन किया गया है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का खिताब किसने जीता? टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का खिताब किसने जीता है? तो अपना भारत जीता है। किसको हराया? दक्षिण अफ्रीका को हराया। कितने रन से हराया? सात रन से हराया। दोस्तों अगर आपसे पूछ दे यह जो टी ट्वेंटी विश्व कप है किस नंबर का था, तो नौवें क्रम का था। किस क्रम का था? नौवें क्रम का था। दोस्तों अगर आपसे पूछ दे इसका आयोजन कहाँ किया गया, आयोजन जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 अभी हुआ है इसका आयोजन पूछ दे कहाँ किया गया, तो यूएसए और वेस्ट इंडीज, यूएसए और वेस्ट इंडीज में किया गया है। कहाँ पर? वेस्ट इंडीज में किया गया है। दोस्तों अगर आपसे पूछ दे कि प्लेयर ऑफ द मैच किसे चुना गया, तो विराट कोहली को चुना गया। अगर पूछ दे प्लेयर ऑफ द सीरीज किसे चुना गया, बुमराह को चुना गया। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अभी हाल ही में E I U global livability index 2024 में शीर्ष स्थान मिला है। किसे शीर्ष स्थान मिला है? कौन सा शहर इसमें शीर्ष स्थान पर है? तो कौन सा है? वियना शहर। कौन सा? वियना शहर। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक जुलाई 2024 को केंद्र सरकार ने किस कानून को लागू करने का फैसला किया है? दोस्तों एक जुलाई 2024 को केंद्र सरकार ने कानून लागू किया, कौन सा? भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता, भारतीय साक्ष्य अधिनियम, ये तीनों लागू किया गया है। किसके द्वारा? केंद्र सरकार के द्वारा। कब लागू किया गया? एक जुलाई 2024 को लागू किया गया। आइए दोस्तों अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहे युग युगीन भारत संग्रहालय, कौन सा संग्रहालय है? युग युगीन भारत संग्रहालय का निर्माण किसके सहयोग से किया जाएगा? दोस्तों भारत में युग युगीन भारत संग्रहालय बनाया जा रहा है, इसमें किसका सहयोग मिल रहा है हमें? तो फ्रांस। कौन सहयोग कर रहा है? फ्रांस सहयोग। हाल ही में यूरोपीय परिषद के अगले अध्यक्ष पद पर किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों यूरोपीय परिषद का अगला अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो किसे बनाया गया है आप? एंटोनियो कोस्टा। किसे बनाया गया है? एंटोनियो कोस्टा जो है यूरोपीय परिषद के अगले अध्यक्ष पद पर नियुक्त किए गए हैं। कौन? एंटोनियो कोस्टा। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में बैंक ऑफ बड़ौदा ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? बैंक ऑफ बड़ौदा ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो किसे नियुक्त किया है? सुमित नागल। ये दोस्तों नागल होना चाहिए, नागल। कौन? सुमित नागल को अभी हाल ही में बैंक ऑफ बड़ौदा ने ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में पहला अंतर्राष्ट्रीय डेयरी महासंघ एशिया प्रशांत शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ है? दोस्तों ये आपका पहली बार पहली बार अंतर्राष्ट्रीय डेयरी महासंघ एशिया प्रशांत शिखर सम्मेलन का आयोजन किया है गया है। कहाँ पर किया जा रहा है? तो कोच्चि। कहाँ पर? कोच्चि में। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में गवाह सुरक्षा योजना, कौन सा योजना है? गवाह सुरक्षा योजना प्रारंभ करने की घोषणा किसने की है? दोस्तों गवाह सुरक्षा योजना जो प्रारंभ किया है किसके द्वारा, किस सरकार द्वारा शुरू किया गया है? तो असम सरकार के द्वारा। किसके द्वारा? असम सरकार के द्वारा घोषणा किया गया है। कौन सा योजना चलाने के लिए? गवाह सुरक्षा। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया के पहले होलोग्राफी बैंक नोट कौन लॉन्च करेगा? दोस्तों दुनिया का पहला होलोग्राफी बैंक नोट है, ये किसके द्वारा लॉन्च किया जाएगा? तो ये आपका जापान के द्वारा लॉन्च किया गया जाएगा। किसके द्वारा लॉन्च किया जाएगा? जापान के द्वारा लॉन्च। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वित्तीय कार्यवाही कार्यबल एफ ए टी एफ ने भारत को किस श्रेणी में शामिल किया है? दोस्तों एफ ए टी एफ, ठीक, इसका फुल फॉर्म होगा financial action task force, financial action task force. दोस्तों इसमें भारत को किस श्रेणी में शामिल किया गया है? तो नियमित अनुवर्ती श्रेणी में शामिल किया गया है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में going together for youth creativity and well being पहल किसने लॉन्च किया है? तो दोस्तों ये पहल जो है यूनेस्को के द्वारा लॉन्च किया गया है। किसके द्वारा? यूनेस्को के द्वारा लॉन्च किया गया है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत सरकार ने अपने संपूर्ण जीव जंतुओं को चेक लिस्ट के लिए कौन सा पोर्टल ऐप लॉन्च किया गया है? दोस्तों एक पोर्टल ऐप लॉन्च किया गया है। भारत सरकार ने अभी हाल ही में एक ऐप लॉन्च किया है जिसमें संपूर्ण जीव जंतुओं को के चेक लिस्ट के लिए लागू किया गया है। दोस्तों कौन सा है, कौन सा ये ऐप लॉन्च किया गया है? तो सूची पोर्टल। कौन सा पोर्टल है? सूची पोर्टल। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में एसबीआई के अध्यक्ष पद पर किसे नियुक्त चुना गया है? एसबीआई के अध्यक्ष पद पर किसे चुना गया है? तो दोस्तों एसबीआई के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो कौन बने हैं एसबीआई के अध्यक्ष? तो श्रीनिवास लुसु सेठी, श्रीनिवास सुलू सेठी। कौन है? श्रीनिवास सुलू सेठी, जिन्हें अभी हाल ही में क्या बनाया गया है? एसबीआई के नए अध्यक्ष चुना गया है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में ब्रांड फाइनेंस द्वारा जारी नवीनतम रैंकिंग के अनुसार भारत का सबसे वैल्यूएबल ब्रांड कौन सा है? सबसे मूल्यवान ब्रांड कौन सा है? तो दोस्तों कौन सा है? टाटा समूह। भारत का सबसे मूल्यवान ब्रांड है कौन? टाटा समूह। आइए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष गुड्स एंड सर्विस टैक्स दिवस 2024 कब मनाया जाता है? दोस्तों 1 जुलाई को जीएसटी दिवस मनाया जाता है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स मनाया जाता है। दोस्तों जीएसटी, जीएसटी आ गया तो जीएसटी की स्थापना कब की गई थी, जीएसटी लागू कब हुई थी? तो जीएसटी एक जुलाई उन्नीस सौ एक जुलाई दो हज़ार सत्रह को लागू की गई थी। कब? एक जुलाई दो हज़ार सत्रह को लागू, लागू की गई थी। किस संविधान संशोधन के द्वारा? तो एक सौ एकवां संविधान संशोधन के द्वारा लागू किया गया था। किस समिति के द्वारा? तो विजय केलकर समिति के द्वारा। पहला राज्य कौन सा है जीएसटी लागू करने वाला? पहला राज्य असम। अगर पूछ दे जीएसटी जो है, जो भारत में जीएसटी लागू किया गया है किस देश के मॉडल पर आधारित है? तो कनाडा के मॉडल पर। कनाडा से भारत कनाडा को देखते हुए अपने यहाँ क्या किया है? जीएसटी लागू किया है। दोस्तों अगर आपसे पूछ दे कि जीएसटी किस सूची का विषय है, तो ये समवर्ती सूची का विषय है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आशा भोसले की जीवनी स्वर स्वामिनी आशा, स्वर स्वामिनी आशा का विमोचन कहाँ हुआ है? दोस्तों स्वर स्वामिनी आशा का विमोचन किया गया है, कहाँ पर किया गया है? तो मुंबई। कहाँ पर? मुंबई में किया गया। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में मुख्यमंत्री माझी लड़की बहिन योजना किसने प्रारंभ करने की घोषणा की है? दोस्तों कौन सा योजना है? मुख्यमंत्री माझी लड़की बहिन योजना, ये किस राज्य सरकार के द्वारा चलाया गया है? तो कहाँ पर? महाराष्ट्र सरकार के द्वारा चलाया जाएगा। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने छः महीने के मातृत्व अवकाश की घोषणा की है, इसका संबंध किससे है? तो दोस्तों सरोगेसी से माँ बनने तक, सरोगेसी से माँ बनने तक छः महीने का क्या है, मातृत्व अवकाश दिवस घोषणा किया गया। किसके द्वारा? केंद्र सरकार के द्वारा। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड ने स्पेस मैत्री मिशन के तहत किस देश के ऑप्टिमस उपग्रह को लॉन्च करने की घोषणा किया है? तो दोस्तों किस देश के ऑप्टिमस उपग्रह को लॉन्च करेगा, कौन लॉन्च करेगा? न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड के द्वारा लॉन्च किया जाएगा। किस देश का है? तो ऑप्टिकल उपग्रह किस देश का है? तो ऑस्ट्रेलिया देश का है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मिर्गी के दौरे को नियंत्रित करने के लिए दुनिया का पहला ब्रेन इम्प्लांट कहाँ हुआ है? दोस्तों ब्रेन इम्प्लांट हुआ है कहाँ पर किया गया है? तो यूके यूनाइटेड किंगडम में। मिर्गी के दौरे को नियंत्रित करने के लिए दुनिया का पहला ब्रेन इम्प्लांट कहाँ किया गया? तो यूके यूनाइटेड किंगडम में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में यूरोपीय यूरोपीय परिषद का अध्यक्ष कौन बना है? दोस्तों यूरोपीय परिषद का अध्यक्ष किसे बनाया गया है, कौन बना है, कौन सा देश बना है? तो हंगरी। कौन सा देश? हंगरी। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सेवा ने संयुक्त सैन्य अभ्यास मैत्री, कौन सा अभ्यास है? मैत्री। ये मैत्री अभ्यास जो है किसके साथ प्रारंभ किया है? तो भारत जो है मैत्री जो अभ्यास प्रारंभ किया है किस देश के साथ? थाईलैंड के साथ प्रारंभ किया है। किसके साथ? थाईलैंड के साथ प्रारंभ किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, चौबीसवां एससीओ शिखर सम्मेलन 2024 कहाँ प्रारंभ होगा? दोस्तों चौबीसवां शंघाई सहयोग संगठन जो एससीओ है इसका आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो कहाँ पर? अस्ताना। कहाँ पर किया जाएगा? अस्ताना में किया जाएगा। अस्ताना किसकी राजधानी है, कहाँ कहाँ का शहर है? तो कजाकिस्तान का। कहाँ का? कजाकिस्तान के अस्ताना शहर में अभी हाल ही में एससीओ शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है। आइए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में लियोन शतरंज मास्टर्स 2024 का खिताब किसने जीता? दोस्तों लियोन शतरंज मास्टर 2024 का खिताब किसने जीता है? तो कौन जीते हैं? ये विश्वनाथ आनंद। किसके द्वारा? विश्वनाथ आनंद के द्वारा। अभी हाल ही में कौन सा शतरंज मास्टर? तो लियोन शतरंज मास्टर 2024 का खिताब जीत गए हैं। दोस्तों विश्वनाथ आनंद जो है ये लियोन शतरंज मास्टर का खिताब दस बार जीत चुके हैं। दोस्तों विश्वनाथ आनंद पहले ग्रैंड मास्टर हैं। कौन? भारत के पहले ग्रैंड मास्टर कौन है? विश्वनाथ आनंद। इनकी एक बहुत ही खास पुस्तक अभी हाल ही में लॉन्च की है, कौन सा? माइंड मास्टर। इसकी एक पुस्तक है, कौन सी? Mind master. आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सेना में शामिल सबसे शक्तिशाली गैर परमाणु विस्फोटक कौन सा है? दोस्तों गैर परमाणु विस्फोटक अभी हाल ही में भारतीय सेना में शामिल किया गया है, तो कौन सा है? सीबेक्स टू। कौन सा? सीबेक्स टू, जो सबसे शक्तिशाली गैर परमाणु विस्फोटक है। आइए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में बेहदी नखलम उत्सव कहाँ आयोजित हुआ है? बेहदी नखलम उत्सव कहाँ आयोजित किया गया है? तो किस राज्य में आयोजित किया गया है? मेघालय में आयोजित किया गया है। आइए दोस्तों अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने किसे नवरत्न का दर्जा दिया है? दोस्तों केंद्र सरकार ने अभी हाल ही में किसे नवरत्न का दर्जा दिया है, किस कंपनी को? तो कौन सा है? Mazagon Dock Ship Builders. Mazagon Dock Ship Builders को अभी हाल ही में नवरत्न का दर्जा दिया गया है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पहले के सरस्वती अम्मा पुरस्कार, कौन सा पुरस्कार है? के सरस्वती अम्मा पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो किसे सम्मानित किया गया है? पी गीता, पी गीता, जिन्हें के सरस्वती अम्मा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नीदरलैंड के प्रधानमंत्री पद पर किसे चुना गया है? दोस्तों नीदरलैंड के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो कौन बने हैं? डिक सूप। कौन? डिक सूप है। कौन है? Dick Schoof. Dick Schoof. ये डिक सूप जो है नीदरलैंड के नए प्रधानमंत्री पद पर चुने गए हैं। हाल ही में चर्चा में रही राइजोटोप परियोजना का संबंध किससे है? कौन सा परियोजना है? राइजोटोप परियोजना, इसका संबंध किससे है? तो दोस्तों राइजोटोप परियोजना जो है इसका जो संबंध है किससे? गैंडा। किससे? गैंडा से है। किससे? गैंडा से। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सेना ने किसे, भारतीय सेना ने किसके साथ संयुक्त सैन्य अभ्यास नोमैडिक एलिफेंट प्रारंभ किया है? कौन सा अभ्यास है? नोमैडिक एलिफेंट अभ्यास। ये किसके साथ भारत प्रारंभ किया है? तो मंगोलिया के साथ। नोमैडिक एलिफेंट अभ्यास किसके साथ होता है? तो भारत और मंगोलिया के साथ। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में उन्नत पृथ्वी अवलोकन उपग्रह A L O S four को किसने लॉन्च किया है?
कौन सा है? पृथ्वी अवलोकन उपग्रह A L O S four को किसने लॉन्च किया है? कौन सा देश लॉन्च किया है? जापान के द्वारा लॉन्च किया गया। पृथ्वी अवलोकन उपग्रह है कौन सा? A L O S four किसके द्वारा लॉन्च किया गया? जापान के द्वारा लॉन्च किया गया। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में यूरो हाल ही में यूपीएससी के योग्य उम्मीदवारों को एक लाख रुपए की सहायता प्रदान करने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया गया है? दोस्तों जो यूपीएससी के योग्य उम्मीदवार हैं उनको एक लाख रुपए सहायता प्रदान के लिए एक पोर्टल लॉन्च किया गया है। कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? तो ये जो पोर्टल है आपका, कौन सा पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो निर्माण पोर्टल। कौन सा पोर्टल है? निर्माण पोर्टल। निर्माण पोर्टल अभी हाल ही में यूपीएससी के योग्य उम्मीदवारों को एक लाख रुपए की सहायता प्रदान करने के लिए लॉन्च किया गया है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय वायुसेना प्रमुख ने हथियार प्रणाली स्कूल का उद्घाटन कहाँ किया है? दोस्तों भारतीय वायुसेना जो प्रमुख है उनके द्वारा अभी हाल ही में हथियार प्रणाली स्कूल का उद्घाटन किया गया है। तो कहाँ पर किया गया है? हैदराबाद। कहाँ पर? हैदराबाद में किया गया है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में एआई सम्मेलन ग्लोबल इंडिया एआई समिति कहाँ प्रारंभ हुआ है? दोस्तों ग्लोबल इंडिया एआई समिति कहाँ प्रारंभ हुआ है, किस शहर में प्रारंभ किया गया? तो कौन सा शहर में, किस शहर में? नई दिल्ली में प्रारंभ किया गया है। ग्लोबल इंडिया एआई समिति कहाँ पर प्रारंभ किया गया? नई दिल्ली में। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में एनटीआर भरोसा पेंशन योजना, कौन सा योजना है? एनटीआर भरोसा पेंशन योजना कहाँ प्रारंभ हुआ है? तो किस राज्य ने अभी हाल ही में एनटीआर भरोसा पेंशन योजना लॉन्च किया है? तो आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा अभी हाल ही में एनटीआर भरोसा पेंशन योजना लॉन्च किया गया। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय छात्रों के लिए प्रीपेड सेफिरो फॉरेक्स कार्ड, कौन सा कार्ड है? प्रीपेड सेफिरो फॉरेक्स कार्ड किसने लॉन्च किया है? तो किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो ये है जो आपका आई सी सी आई सी आई, किसके द्वारा? आई सी आई सी आई बैंक के द्वारा। आई सी आई सी आई बैंक के द्वारा अभी हाल ही में prepaid Sapphiro forex card launch किया गया है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में तेलंगाना वृक्ष पुरुष पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? कौन सा पुरस्कार है? तेलंगाना वृक्ष पुरुष पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो एन बलराम, एन बलराम को अभी हाल ही में तेलंगाना वृक्ष पुरुष पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, यूनेस्को विश्व धरोहर समिति के छियालीसवें सत्र की मेजबानी कौन करेगा? दोस्तों जो यूनेस्को विश्व धरोहर समिति हो रहा है, इसका जो छियालीसवां सत्र हो रहा है, इसका मेजबानी कौन कर रहा है? तो अपना भारत कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में पेरिस 2024 लॉस एंजल्स 2028 ओलंपिक खेलों के लिए भारतीय ओलंपिक संघ का मुख्य प्रायोजक कौन बना है? दोस्तों भारतीय ओलंपिक संघ का मुख्य प्रायोजक किसे बनाया गया है? तो बीपीसीएल, किसे? BPCL Bharat petroleum corporation limited को मुख्य प्रायोजक बनाया गया है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में संपूर्णता अभियान किसने प्रारंभ किया है? संपूर्णता अभियान किसके द्वारा प्रारंभ किया गया है? तो किसके द्वारा? नीति आयोग के द्वारा प्रारंभ किया गया है। कौन सा अभियान? संपूर्णता अभियान प्रारंभ किया गया है। दोस्तों नीति आयोग आ गया, तो नीति आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो नीति आयोग की स्थापना जो है एक जनवरी, एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को नीति आयोग की स्थापना की गई थी। नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो पीएम प्रधानमंत्री होते हैं। अगर पूछ दे नीति आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? सुमन के वेरी। कौन है? सुमन के वेरी। और सीईओ कौन है? तो बी वी आर सुब्रमण्यम. कौन है? बी वी आर सुब्रमण्यम वर्तमान समय में नीति आयोग के सीईओ हैं। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय लेखाओं के आधार पर वर्ष में संशोधन हेतु किसकी अध्यक्षता में समिति का गठन किया गया है? दोस्तों राष्ट्रीय लेखाओं के आधार वर्ष में संशोधन हेतु किसकी अध्यक्षता में समिति का गठन किया गया है? तो किसकी अध्यक्षता में किया गया है? तो ये जो है आपका विश्वनाथ गोल्डन, विश्वनाथ गोल्डन की अध्यक्षता में क्या किया गया है? राष्ट्रीय लेखाओं के आधार वर्ष में संशोधन हेतु अध्यक्षता की गई है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में पहली बार मैरीलैंड सीरो का फोटोग्राफिक दस्तावेजीकरण कहाँ किया गया है? दोस्तों पहली बार मैरीलैंड सीरो का फोटोग्राफिक दस्तावेज कहाँ किया गया है? तो कहाँ पर किया गया है? असम में। कहाँ पर? असम में। दोस्तों ये जो है एक स्तनधारी प्राणी है। कौन? मैरीलैंड सीरो जो है एक स्तनधारी प्राणी है। बकरी के समान दिखने वाली बकरी और हिरण के बीच की संकर प्रजाति है। कौन? मेरीलैंड सीरो। इसी का अभी हाल ही में फोटोग्राफिक दस्तावेजीकरण किया गया है। कहाँ पर? असम में किया गया है। कहाँ पर? असम। असम में किस नेशनल पार्क में? तो रायमोना नेशनल पार्क है, वहीं पर किया गया है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहे प्रोजेक्ट नेक्सस का संबंध किससे है? प्रोजेक्ट नेक्सस का संबंध किससे है? तो दोस्तों प्रोजेक्ट नेक्सस का जो संबंध है ये आरबीआई से है। किससे संबंध है? आरबीआई से, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। ठीक, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से प्रोजेक्ट नेक्सस का संबंध है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आईसीसी टी ट्वेंटी आई में नंबर वन रैंक पाने वाले पहले भारतीय ऑलराउंडर क्रिकेटर कौन है? तो दोस्तों कौन है? हार्दिक पांड्या। कौन? हार्दिक पांड्या। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में झारखंड के मुख्यमंत्री का पदभार किसने संभाला है? दोस्तों झारखंड के मुख्यमंत्री का पदभार किसने संभाला है, किस कौन बने हैं? तो ये हेमंत सोरेन। कौन? हेमंत। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अतिरिक्त राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार पद पर किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों अतिरिक्त राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, कौन सा? अतिरिक्त राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो किसे? राजेंद्र खन्ना। कौन? राजेंद्र खन्ना। राजेंद्र खन्ना लिखा गया वहाँ पर, राजेंद्र खन्ना होना चाहिए। कौन? राजेंद्र खन्ना, जिसे अभी हाल ही में अतिरिक्त राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार पद पर नियुक्त किया गया है। अगर पूछ दिया आपसे राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है तो अजित डोभाल। कौन है? अजित अजित डोभाल। ठीक, अजित डोभाल जो है राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार है। और अतिरिक्त पूछ दे तो राजेंद्र खन्ना। कौन? राजेंद्र खन्ना। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में लोकपथ मोबाइल ऐप किसने लॉन्च किया है? लोकपथ मोबाइल ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो दोस्तों किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? मध्य प्रदेश के द्वारा। लोकपथ मोबाइल ऐप किसके द्वारा? मध्य प्रदेश के द्वारा लॉन्च किया गया है। मध्य प्रदेश के सीएम कौन है? तो मोहन यादव। कौन है? मोहन यादव। दोस्तों इसके अंतर्गत क्या किया जाएगा इस मोबाइल ऐप से? तो इसमें अगर कहीं भी सड़क की समस्या है तो इसको फोटो खींचकर इस ऐप पर चढ़ाने से सात दिन के अंदर उस सड़क का मरम्मत किया जाएगा। दोस्तों तो लोकपाल लोकपथ मोबाइल ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया? मध्य प्रदेश के द्वारा लॉन्च किया गया। हाल ही में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री पद पर किसका निर्वाचन हुआ है? दोस्तों ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? कीर स्टार्मर बने हैं। कौन? कीर स्टार्मर ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री बने हैं। दोस्तों इससे पहले कौन थे? तो ऋषि सुनक थे, ऋषि सुनक। लेकिन अब कौन बन गए हैं? कीर स्टार्मर। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में शंघाई सहयोग संगठन एससीओ का दसवां सदस्य किसे बनाया गया है? शंघाई सहयोग संगठन का दसवां सदस्य किसे बनाया गया है? तो बेलारूस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री पद पर किसका निर्वाचन हुआ है? ब्रिटेन के प्रधानमंत्री पद पर किसका निर्वाचन हुआ है? तो दोस्तों नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं ब्रिटेन के? तो कीएर स्टार्मर। कौन बने हैं? कीएर स्टार्मर ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री बने हैं। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में शंघाई सहयोग संगठन का दसवां सदस्य किसे बनाया गया है? शंघाई सहयोग संगठन का दसवां सदस्य कौन बना है? तो बेलारूस। बेलारूस शंघाई सहयोग संगठन का दसवां सदस्य बना है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में रूस ने कब तक नए ऑर्बिटल स्टेशन निर्माण की घोषणा किया है? तो 2030 तक। कब तक? 2030 तक। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में पार्वती काली सिंध चंबल नदी जोड़ो परियोजना के लिए किसने समझौता ज्ञापन किया है? पार्वती काली सिंध चंबल नदी जोड़ो परियोजना के लिए किसने समझौता ज्ञापन किया है? कौन कौन सा राज्य समझौता किया है? तो ये कौन कौन सा राज्य है? तो मध्य प्रदेश और राजस्थान। मध्य प्रदेश और राजस्थान जो है पार्वती काली सिंध चंबल नदी जोड़ो परियोजना के लिए समझौता ज्ञापन किए हैं। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रेस सूचना ब्यूरो प्रेस सूचना ब्यूरो का महानिदेशक किसे चुना गया है? प्रेस सूचना ब्यूरो का महानिदेशक किसे चुना गया है? तो दोस्तों किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है धीरेन्द्र ओझा। किसे चुना गया है? धीरेन्द्र ओझा को अभी हाल ही में प्रेस सूचना ब्यूरो का महानिदेशक चुना गया है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने Garden Reach Ship Builders and Engineer को 800 टन महासागरगामी टग बनाने का आर्डर दिया है? तो कौन सा वह देश है, किस देश को? तो बांग्लादेश। किसे दिया गया है? बांग्लादेश को। किसे दिया गया है? बांग्लादेश को दिया गया है। कौन सा देश है? बांग्लादेश। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने स्मार्ट सिटी मिशन को कब तक समाप्त करने का लक्ष्य रखा गया है? दोस्तों स्मार्ट सिटी का लक्ष्य जो है इसे कब तक समाप्त करने का लक्ष्य रखा गया है? कब तक? जनवरी 2025 तक। नहीं, जनवरी नहीं दोस्तों, ये आपका हो जाएगा मार्च 2025 तक। कब? मार्च 2025 तक केंद्र सरकार ने स्मार्ट सिटी मिशन को समाप्त करने का लक्ष्य रखा है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एमए पाठ्यक्रम में भागवत गीता को शामिल करने की घोषणा किसने किया है? दोस्तों अभी हाल ही में जो एमए का पाठ्यक्रम है इसमें भगवत गीता को शामिल करने की घोषणा किया है किसने? इग्नू। इग्नू जो है अपने यहाँ एमए पाठ्यक्रम में भगवत गीता को शामिल करने का घोषणा किया है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में व्यापारियों के लिए किफ़ायती स्वास्थ्य सेवा हेल्थ साथी योजना, कौन सा योजना है? हेल्थ साथी योजना किसने प्रारंभ किया है? तो दोस्तों हेल्थ साथी योजना जो है ये आपका पेटीएम के द्वारा प्रारंभ किया गया है, पेटीएम के द्वारा प्रारंभ किया गया है हेल्थ साथी योजना। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में स्वामी विवेकानंद की पुण्यतिथि कब मनाई गई? स्वामी विवेकानंद की पुण्यतिथि कब मनाई गई थी? तो 4 जुलाई को मनाई गई है। कब? 4 जुलाई को। दोस्तों स्वामी विवेकानंद इनका जन्म कब हुआ था? तो 12 जनवरी अठारह सौ तिरसठ को स्वामी विवेकानंद का जन्म हुआ था। अगर पूछ दे दोस्तों इनका, इनके जन्मदिवस पर राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। कौन सा राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? 12 जनवरी को मनाया जाता है, 12 जनवरी को। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में मसूद पेजेश्कियन ने किस देश के राष्ट्रपति चुनाव में जीत दर्ज की है? दोस्तों मसूद पेजेश्कियन, मसूद पेजेश्कियन ने किस देश के राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो कहाँ के? ईरान के राष्ट्रपति चुने गए हैं। दोस्तों अभी हाल ही में ईरान के जो राष्ट्रपति थे इब्राहिम रईसी, इनका हेलीकॉप्टर क्रैश में निधन हो गया। तो अब नए राष्ट्रपति कौन चुने गए हैं? तो मसूद पेजेश्कियन नए राष्ट्रपति चुने गए हैं। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, मर्सल के जीवन यापन लागत डेटा रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे महंगा शहर कौन सा है? दोस्तों मर्सल के जीवन यापन लागत डेटा रिपोर्ट के अनुसार बताया गया है कि दुनिया का सबसे महंगा शहर कौन सा है? तो दुनिया का सबसे महंगा शहर कौन सा है? हांगकांग। कौन सा? हांगकांग। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय वायुसेना ने कौन सी पहली स्वदेशी एंटी रेडिएशन मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? दोस्तों पहला स्वदेशी एंटी रेडिएशन मिसाइल का सफल परीक्षण किया है, तो कौन सा मिसाइल है? तो रुद्रम वन, रुद्रम वन जो मिसाइल है इसका अभी हाल ही में भारतीय वायुसेना ने क्या किया है? सफल परीक्षण किया है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रोजेक्ट परी किसने प्रारंभ किया है? दोस्तों प्रोजेक्ट परी जो है किसके द्वारा, किस मंत्रालय के द्वारा प्रारंभ किया गया है प्रोजेक्ट परी? तो ये आपका संस्कृति मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। किसके द्वारा? संस्कृति मंत्रालय के द्वारा। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक सौ तैंतीसवें डुरंड कप 2024 का उद्घाटन मैच कहाँ आयोजित होगा? दोस्तों डुरंड कौन सा कप है? डुरंड कप। इसका जो आयोजन होगा, इसका जो आयोजन होने वाला है ये भारत में होगा। भारत में कई जगह इसका आयोजन किया जाएगा, जैसे शिलोंग हो गया, कोलकाता हो गया, जमशेदपुर हो गया, ठीक, काकरोझार हो गया, ठीक, यहाँ पर आयोजन किया गया। लेकिन उद्घाटन मैच का आयोजन कहाँ किया गया? तो कोलकाता में। कहाँ पर? कोलकाता, पश्चिम बंगाल में किया गया है। दोस्तों जो डुरंड कप है इसका संबंध किस खेल से है? तो फुटबॉल से है। किससे है? फुटबॉल से है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आई सी एस आर भारतीय मसाला अनुसंधान संस्थान ने किसे स्पाइस अवार्ड 2024 से सम्मानित किया है? दोस्तों स्पाइस अवार्ड 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? तो किसे सम्मानित किया गया? स्वप्ना कलिंगनगर। कौन? कलिंगल, स्वप्ना कलिंगर, ये कलिंगल होना चाहिए, ठीक, कलंगर, ठीक, स्वप्ना कलिंगर, जिसे अभी हाल ही में स्पाइस अवार्ड 2024 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जीवन समर्थ परियोजना, कौन सा परियोजना है? जीवन समर्थ परियोजना किसने लॉन्च की है? तो दोस्तों किसने लॉन्च की है? L I C. L I C के द्वारा अभी हाल ही में जीवन समर्थ परियोजना लॉन्च किया गया है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने किस राज्य में अभ्रक खदानों को बाल श्रम मुक्त घोषित किया है? जो अभ्रक खदानों में बाल श्रम मुक्त घोषित किया है, कौन सा राज्य है? झारखंड, ठीक, झारखंड। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तर प्रदेश में हुई हाथरस भगदड़ की जांच के लिए किसकी अध्यक्षता में जांच आयोग का गठन किया गया है? तो किसकी अध्यक्षता में जांच आयोग का गठन किया गया है? तो ब्रजेश श्रीवास्तव। कौन? ब्रजेश श्रीवास्तव के जांच के अध्यक्षता में, ब्रजेश श्रीवास्तव की अध्यक्षता में हाथरस भगदड़ की जांच की जाएगी। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में महाप्रभु जगन्नाथ रथ यात्रा, कौन सा यात्रा, रथ यात्रा कौन सा है? तो जगन्नाथ रथ यात्रा कहाँ प्रारंभ हुआ है? तो दोस्तों कहाँ प्रारंभ हुई है जगन्नाथ रथ यात्रा? तो आपका उड़ीसा राज्य में। कहाँ पर? उड़ीसा राज्य में भगवान जगन्नाथ रथ यात्रा का प्रारंभ किया गया है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाटो शिखर सम्मेलन, नाटो शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ होगा? दोस्तों नाटो शिखर संयोजन 2024 का प्रारंभ कहाँ होगा? तो दोस्तों कहाँ होगा नाटो शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो जो इसका आयोजन किया जाएगा ये आप यूएसए। कहाँ किया जाएगा? यूएसए में किया जाएगा। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर दोस्तों नाटो आ गया, आइए देखते हैं नाटो के बारे में। दोस्तों NATO, N A T O, NATO, NATO North Atlantic Treaty Organisation, इसकी स्थापना जो हुई थी हुआ था उन्नीस सौ उनचास में, उन्नीस सौ उनचास में नाटो का स्थापना हुआ था। अगर दोस्तों पूछ में पूछ देते इसमें वर्तमान समय में कितने सदस्य हैं, कितने देश शामिल है, तो बत्तीस देश शामिल है। कितने देश? बत्तीस देश शामिल है। अगर पूछ दे इकतीसवां देश कौन सा है, तो फिनलैंड, और बत्तीसवां देश कौन सा है? स्वीडन। कौन सा है? स्वीडन। आई पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2024 की दुनिया की दस प्रमुख स्वच्छ देशों की सूची में स्थित स्थान किसे मिला है? दोस्तों कौन सा देश है जिसे क्या मिला है? तो पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2024 की दुनिया के 10 प्रमुख स्वच्छ देशों की सूची में शीर्ष स्थान किसे मिला है? तो शीर्ष स्थान किसे मिला है? तो कौन सा देश है? तो ये आपका जो देश है एस्टोनिया। कौन? एस्टोनिया, जिसे शीर्ष स्थान दिया गया है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में बौद्धिक संपदा संगठन के अनुसार जनरेटिव एआई पेटेंट दायर करने वाला दुनिया का शीर्ष देश कौन सा है? दुनिया का शीर्ष देश कौन सा है जो एआई पेटेंट दायर करने वाला दुनिया का शीर्ष देश कौन बना है? तो ये आपका चाइना, चीन है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वित्तीय कार्यवाही कार्यबल की अध्यक्षता किसने संभाली है? दोस्तों जो वित्तीय कार्यवाही कार्यबल है इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा किया जाएगा? मतलब एफ ए टी एफ, ठीक, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, इसका अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो एलिसा माद्राजो। किसे? एलिसा माद्राजो को क्या किया गया है? तो एफ ए टी एफ का क्या अध्यक्ष बनाया गया है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में तस्नीम मीर और थारुन ने किस देश में आयोजित Saint Denis Reunion badminton Open 2024 में एकल खिताब जीते हैं? दोस्तों ये किस देश में आयोजित हो रहा था? तो ये आपका फ्रांस में, ठीक, फ्रांस में। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहे सैन्य उपकरण जोरावर, कौन सा है सैन्य उपकरण जोरावर का संबंध किससे है? तो दोस्तों जो सैन्य उपग्रह जोरावर है इसका संबंध किससे है? तो स्वदेशी हल्की टैंक, ठीक, स्वदेशी हल्के टैंक है। यह क्या है? स्वदेशी हल्का टैंक है। कौन? जोरावर, ठीक। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन जो है, हाल ही में केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह द्वारा लॉन्च इन फ्लाईमियन नेटवर्क का संबंध किससे है? तो फैटी लीवर डिजीज से है। किससे? फैटी लीवर डिजीज से। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में 2024 के सर्वश्रेष्ठ कृषि राज्य पुरस्कार के लिए किसे चुना गया? 2024 के सर्वश्रेष्ठ कृषि राज्य पुरस्कार के लिए किसे चुना गया? तो दोस्तों ये चुना गया महाराष्ट्र को। किसे? महाराष्ट्र को। महाराष्ट्र, ठीक, महाराष्ट्र राज्य को चुना गया है सर्वश्रेष्ठ कृषि राज्य का पुरस्कार। किसे चुना गया, किसे दिया गया? महाराष्ट्र को। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में ध्रुव सीतलवाला ने किस देश में आयोजित एशियाई बिलियर्ड्स चैंपियनशिप का खिताब जीता है? ठीक, एशियाई बिलियर्ड्स चैंपियनशिप का खिताब जीता है तो किस देश में आयोजित हुआ था? सऊदी अरब। कहाँ पर? सऊदी अरब। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रही स्त्री पहल का संबंध किससे है? दोस्तों स्त्री पहल का संबंध किससे है? तो किससे है स्त्री पहल का संबंध? तो ये आपका स्त्री पहल का जो संबंध है ये ग्रामीण विकास मंत्रालय से है। किससे? ग्रामीण विकास मंत्रालय से।